हाँ जी, जय हिंद सभी को, नमस्कार। स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel लक्ष्य NDA पे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे DEFECTS OF VISION के बारे में, यानी कि हमारी आंख से रिलेटेड जितने भी विजन होते हैं इनके बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि लगातार पेपर में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं। तो विजन के बारे में मैं बात करूँ तो हमारी आंख के अंदर बहुत सारी डिजीज होती हैं, जैसे मायोपिया है, हाइपरमेट्रोपिया है, प्रेसबायोपिया है, कैटरेक्ट है, एस्टिग्मेटिज्म है। तो क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है और किस तरीके से आपको अप्रोच करना है कि आपका क्वेश्चन गलत ना हो। तो तीन चीजें आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है और आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। ये तीन एस्पेक्ट से आपको कैसे पढ़ना है। पहला आपको ये कि कोई भी विजन होता क्या है, मायोपिया क्या है, हाइपरमेट्रोपिया क्या है। दूसरा उसका कॉज क्या होता है, कारण क्या होता है, और तीसरा उसका सॉल्यूशन क्या होता है, यानी कि उसको आप करेक्ट कैसे करोगे। ये तीन चीजें आपको पता है तो आपका पेपर में क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं मायोपिया के बारे में। भाई मायोपिया कौन सी डिजीज होती है कि इसमें किसी भी व्यक्ति को पास का तो दिखाई देता है लेकिन दूर का दिखाई नहीं देता है। आप इसको ऐसे भी ध्यान में रख सकते हो कि माई पिया वेंट रंगून, तो जब पिया दूर चले गए तो वो दिखाई नहीं देते, लेकिन पास में थे तो दिखाई पड़ रहे थे। तो ये क्या हो गया कि इसमें क्या है, पास का तो दिखता है, दूर का नहीं दिखता है, इसीलिए इसको हम क्या कह देते हैं, शॉर्ट साइटनेस भी कह देते हैं। क्या कह देते हैं, शॉर्ट साइटनेस भी कह देते हैं। दूसरा होता है कि इसका कॉज क्या होता है, यानी कि मायोपिया का कॉज क्या होता है। मायोपिया में बेसिकली जो लेंस होता है, लेंस की पावर क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। लेंस की पावर क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। पावर बढ़ने की वजह से जो इमेज है वो क्या है, वो रेटिना से कहीं आगे ही बन जाती है, यानी कि रेटिना ये है और इमेज इससे पहले ही बन रही है। तो अब हम इसका करेक्शन कैसे करेंगे, आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं पावर बढ़ गई है या फोकल लेंथ डिक्रीज हो गई है। तो फिर इसका करेक्शन कैसे होता है, इसके करेक्शन के लिए हम क्या करते हैं, कॉन्केव लेंस का यूज करते हैं। कॉन्केव लेंस जब हम स्पेक लगाते हैं तो कॉन्केव लेंस ये क्या करता है, वापस से इमेज को रेटिना पे ले आता है। तो it brings back the image on retina. तो यहाँ से क्या होता है कि पहले हम यहाँ पे कॉन्केव लेंस लगा देते हैं, तो एक बार लाइट क्या होती है, यहाँ से पहले रिफ्रैक्ट होती है और रिफ्रैक्ट होने के बाद फिर वो वापस से कहाँ पे, रेटिना पे उसकी इमेज बन जाती है। तो तीन चीज़ें, मायोपिया क्या है, मायोपिया का कारण क्या है और मायोपिया का करेक्शन कैसे होता है, या फिर इसको किस नाम से जानते हैं। शॉर्ट साइटनेस, पास का दिखता है दूर का नहीं दिखता है, कॉज पावर इंक्रीज हो जाती है, करेक्शन कॉन्केव लेंस। वैसे ही होता है हाइपरमेट्रोपिया, इसको हम किसके नाम से जानते हैं, लॉन्ग साइटनेस के नाम से जानते हैं।
लॉन्ग साइटनेस का मतलब इसमें पास का दिखता है, आ, पास का नहीं दिखता है, दूर का दिखता है। ओके, और इसका कॉज क्या होता है? इसका कॉज होता है कि इसमें जो पावर होती है वो क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, या फोकल लेंथ क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। और इसका करेक्शन क्या होता है? वैसे ही इसके करेक्शन के लिए हम किसका यूज़ करते हैं? इसके करेक्शन के लिए हम कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ करते हैं। कई बार पूछा जाता है, that is hypermetropia. फिर आ जाता है आपका प्रेस बायोपिया। प्रेस बायोपिया क्या होता है? ना तो इसमें पास का दिखता है और ना ही इसमें दूर का दिखता है। मतलब एक टाइम के बाद जब ओल्ड एज हो जाती है तो वहाँ पे क्या होता है, ना तो पास का दिखता है और ना ही दूर का दिखता है। तो आ, इसका कारण क्या होता है? इसका कारण ये होता है कि जो सिलियरी मसल्स होती हैं वो क्या हो जाती हैं, वीक हो जाती हैं। ओके, यानी कि वो अपना काम करना धीरे धीरे उनका इफेक्टिव कम हो जाता है। तो इनका सॉल्यूशन क्या होता है? <clears throat> इसके सॉल्यूशन के लिए हम अब दो चश्मे तो लगाएंगे नहीं, तो हम एक ही चश्मा यूज़ करते हैं। इसके लिए क्या यूज़ करते हैं? बाईफोकल लेंस का यूज़ हम करते हैं। बाईफोकल लेंस जो इस तरीके का होता है जिसमें आपके दो, है ना, जो गॉगल्स होते हैं, जो चश्मा होता है उसमें दो पार्ट होते हैं, एक नीचे वाला और एक ऊपर वाला। तो इसमें क्वेश्चन ये बनता है <clears throat> कि नीचे वाले पोर्शन में कौन सा लेंस होता है, ऊपर वाले में कौन सा। तो जनरली नीचे वाला किसके लिए यूज़ किया जाता है? पास का देखने के लिए। ऊपर वाला किसके लिए यूज़ किया जाता है? दूर के लिए। यानी कि ऊपर वाला किस बीमारी को करेक्ट करने के लिए? मायोपिया को करने के लिए। और नीचे वाला किसको करने के लिए? हाइपरमेट्रोपिया के लिए। और अभी आपने पढ़ा कि <clears throat> मायोपिया में कौन सा लेंस यूज होता है, तो मायोपिया में कॉन्केव यूज होता है, यानी कि ऊपर वाला लेंस कॉन्केव होता है और नीचे वाला कौन सा हो जाता है आपका कॉन्वेक्स हो जाता है। तो ये भी आपसे पूछ लेता है प्रेसबायोपिया। फिर एक ऐसे ही होता है कैटरेक्ट। <clears throat> इसको हिंदी में हम क्या कहते हैं? मोतिया बिंद भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हिंदी में हम? मोतिया बिंद भी कहते हैं। ये क्या होता है? ये अपने आ, ये डिजीज क्या होती है इसके लिए इम्पोर्टेंट होता है। इसमें जो आई का लेंस होता है वो कैसा हो जाता है? वाइट हो जाता है या फिर मिल्की हो जाता है, या फिर इस पे क्या आ जाते हैं, वाइट वाइट स्पॉट आ जाते हैं। तो इसी के लिए ये क्या है, आ, पूछा जाता है कि कैटरेक्ट में क्या होता है, वाइट हो जाता है लेंस, मिल्की हो जाता है, स्पॉट हो जाता है। इसका कोई सॉल्यूशन है? इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, मतलब किसी चश्मे से इसको ठीक नहीं किया जा सकता है। इसके लिए सीधा क्या होती है, फिर सर्जरी होती है। वैसे ही फिर आपका आ जाता है एस्टिग्मेटिज्म। एस्टिग्मेटिज्म <clears throat> ये भी ओल्ड एज के टाइम पे बीमारी होती है और यहाँ पे भी क्या होता है, जो आई का आई बॉल होता है उसका शेप कैसा हो जाता है, डिफेक्टेड होने लगता है। तो ये भी अपने करेक्शन के लिए यूज इंपॉर्टेंट होता है। बाकी इसमें क्या होता है, विजन कैसा हो जाता है, डिस्टॉर्टेड हो जाता है, ब्लर विजन दिखाई देता है। लेकिन करेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट होता है कि इसमें किस लेंस का यूज किया जाता है, सिलेंड्रिकल लेंस का यूज किया जाता है। किसका यूज किया जाता है? सिलेंड्रिकल लेंस का यूज किया जाता है।
अब लास्ट में ये जो पांच बीमारी हैं इनसे बार बार क्वेश्चंस आपके पेपर में देखने को मिलते हैं और लास्ट आपका होता है colour blindness. Okay, colour blindness के बारे में जब हम बात करते हैं तो कलर ब्लाइंडनेस काफ़ी इंपॉर्टेंट मतलब डिजीज़ होती है, कई बार पूछ लेता है। इंपॉर्टेंट इन the sense कि ये काफ़ी खतरनाक होती है, स्पेशली जो बच्चे डिफेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, पुलिस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि कोई भी कैंडिडेट यदि वो डिफेंस या पुलिस की तैयारी कर रहा है और उसको कलर ब्लाइंडनेस है तो फिर वहाँ पे क्या होता है कि उसको परमानेंट रिजेक्शन मिलता है। क्या मिलता है? परमानेंट रिजेक्शन मिलता है। तो कैसे पता चलेगा कि भाई आ, आ, किसको कलर ब्लाइंड है या किसको कलर ब्लाइंड नहीं है? तो होता क्या है कि कलर ब्लाइंडनेस में हम जो प्राइमरी कलर होते हैं रेड, ग्रीन और ब्लू, इनके बीच में डिफरेंस नहीं बता पाते हैं। ओके, तो कलर ब्लाइंडनेस के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? तो हमारी रेटिना पे दो प्रकार की सेल होती हैं, एक को हम क्या कहते हैं, रॉड कहते हैं, दूसरे को हम कोन्स कहते हैं। तो कलर ब्लाइंडनेस के लिए जो रिस्पॉन्सिबल होती हैं वो आपकी कोन्स रिस्पॉन्सिबल होती हैं, यानी कि जो कोन सेल्स होती हैं वो रिस्पॉन्सिबल होती हैं। और रॉड एक और बीमारी होती है जिसको हम बोलते हैं जीरोथैल्मिया। तो जीरोथैल्मिया के लिए, जिसको नाइट ब्लाइंडनेस भी हम कह देते हैं, उसके लिए आपका रॉड रिस्पॉन्सिबल होती है। इसको हम क्या बोलते हैं, नाइट ब्लाइंडनेस भी कह देते हैं। तो कलर ब्लाइंडनेस जिनकी कोन्स क्या हो जाती हैं, खराब हो जाती हैं, ये बेसिकली हाई हाई लाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं और रॉड क्या होती हैं, डिम लाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। तो कलर ब्लाइंडनेस के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होती हैं, कौन रिस्पॉन्सिबल होती हैं। I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। ऐसे ही और कॉन्सेप्ट जानने के लिए आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो कि आपको किस कॉन्सेप्ट पे वीडियो चाहिए। दूसरा आपका बैच स्टार्ट हो चुका है विजयपथ, जिसमें बायोलॉजी आपकी स्टार्ट हो चुकी है पाँच बज के पैंतीस मिनट पे डेली मंडे टू फ्राइडे आप फॉलो कर सकते हो। मुकाम टेस्ट सीरीज आपकी चली रही है, इसको आप फॉलो कर सकते हो। और UNACADemy को फॉलो करने के लिए आपके लिए ऑफर चल रहा है सिक्सटीन फाइव, ओके, ये आपका एक्सटेंड भी हो गया है जिसमें आप यूज़ कर सकते हो S S three zero code जो आप अनलॉक ट्वेंटी करके खोल सकते हो, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट आपको इसमें मिलेगा। ओके, तो गाइस मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।